जहिन साथियो आज की कक्छा प्रारम करें उससे पहले आपको बता दें कि अनकेडमी ने ले करके आ गए हैं आपको फिरी फिलान जो की अनलोक करने के लिए आपको रेफरल कोल डालना है सुमिझ जेन आपको बता दें इस फिरी फिलान में आपको मिलेगा 500 पलस लाइप किलास हैं जो की MP के टॉप एजुकेटर द्वारा ली जाएंगी तो इसी के साथ साथ आप अपने डाउट भी किलियर कर सकते हैं 50 पलस एजुकेटर इसमें स्टडी कराते हैं डेली और बीकली आपके मोक ट जाम हो आपकी पूरी तैयारी यहां पर कराई जाएगी और 20,000 पलस कोईच कोश्चन के रूप में होंगे जिनका आप अभ्यास कर सकते हैं सभी सब्जेक्ट के और डेली T20 फिरी टेस्ट होता है जिसमें 20 मिनिट में 20 कोश्चन हल करने पड़ते हैं तो आपको बता दें कि आपको आनकेडिमी में इस फिरी पिलान के अंतरगत जो MP के टॉप एजुकेटर हैं जो बहुत अच्छे सी अध्यन कराते हैं वो आपको मिलेंगे और बिलको सीरीज वाई सीरीज आपको डेली लाइब किलासों का लाब भी मिलने वाला है तो आप Google Play Store से आनकेडिमी एप ड तैयरी आपको यहाँ पर कराई जाएगी आपको क्या करना है डाउनलोड करना है Play Store से अनकेडिमी एप और कोड यूज करना है अनलोक करने के लिए फिरी यह सब कुछ मिले उसके लिए आपको सुमिच जेन रैफलर कोड डालना है जिससे आपको यह सब कुछ फिरी में मिल सास्तियों मैं हमें सास्त्री आज आपसे चर्चा करने वाला हूँ हिंदी के बहुत ही महत्पून 30 पर लगवा जा हम चर्चा करेंगे जो कि आपके परिक्षा के लिए महत्पून है तो चली शुरू बात करें पहला है अलंकार का नाम बताओ प्रिये प्रवास की बात चलत ही सूखी गया तिये कौमल गात जैसे ही प्रिये प्रिवास की बात चली तो कौमल गात उनका सूख गया मतले इतनी बड़ा चड़ा करके बिल्कुल बात कर रहे हैं इसलिए यहां पर कौन सा हो जाएगा अती सायोकती अलंकार हो जाएगा ठीक है वह पढ़कर के समझना किस किस में तो आपको बता दें कि इसका उत्तर कमेंट में आपको ही बताते जाना है और फिर हम भी बताते जाएंगे ठीक है तो अलंकारों के सार्थक प्रियोग से क्या होता है कि अलंकारों के सार्थक प्रियोग सब्द चैन से बहाव समप्रेशन में सहायता मिलती है आग क्योंकि ऐसे बहुत ही महत्पूर्ण वीडियो चाहे हिंदी के हो चाहे संस्कृत के हो चाहे बालवकासादी के हो हम आप तक लेकर कि आते रहते हैं चैनल पर बहुत से वीडियो अप्लोड है आप पले लिश्ट में जाकर के आपको जो भी वीडियो देखना है जरूर देखें और आप दी पूरी तयारी सिलिवस के नुसार करना चाहेते हैं तो यूटूब पर सार्च करें टॉप फिप्टी स्टडी और इस हमारे यूटूब चैनल से जुड़ जाएं आपको हम पूरी तयारी टॉप फिप्टी स्टडी यूटूब चैनल के माद धिम से कराएंगे आगे देखें सही बिकल्ब चुने भाव दसा के कारण बचन में आये परिवर्तन को क्या कहते हैं भाव दसा कारण बचनों में परिवर्तन आ रहा तो क्या कहेंगे उसको बाचिक ठीक है अब बाचिक क्या कहलेंगे क्योंकि भावों में परिवर्तन आ रहा है तो अनुभाव कहलाएगा क्या कहलाएगा बाचिक अनुभाव आगे देखते हैं सही बिकल्ब चुनिए काब कभीता या पद साहित्त की बैविदा है जिसमें किसी कहानी या मनुभाव को खाली स्थान किसी भासा के दौरा अभिव्यक्त किया जाता है किस रूप से किया जाता है तो आपको बता दें कि यहां पर कलात्मक रूप से कभीता में भै प्रिस्तत किया जाता है ठीक है आगे देखते हैं पल्लवन में सूत्र बाक विचार या भाव को क्या दिया जाता है पल्लवन में विस्तार दिया जाता है तो क्या हो जाएगा मात्र विस्तार दिया जाता है ठीक है मात्र विस्तार नहीं होगा मात्र होगा याद रखीएगा आगे बहुत अच्छे अच्छे महत्पूर्ण कॉस्चन है वीडियो पूरा देखना पल्लवन और गद्ध से पूछे जाते हैं कई बार कॉस्चन लोग सबसे जादा है इसी कॉस्चनों में गल्दी करके आते हिंदी में इसलिए आप पढ़ लें पल्लवन सामाननेता खाली स्थान भासा में किया जाता है तो किस में गद्ध भासा में किया जाता है पल्लवन पल्लवन और संचिप्ती करण करते समय क्या करना चाहिए अलंकार सैली का प्रियोग नहीं करना चाहिए जब संचिप्ति कर रहे हैं तो अलंकार सैली का प्रियोग नहीं करना है याद रखना है इस बात को ज्यान की किसी विशेश विधा कारचेतर में प्रियोग किये जाने वाले सब्दों को क्या कहते हैं तो पारिभासिक सब्दावली किसी विशेश विधाया कारचेत में जो सब्दों का प्रियूग कहलाता है वो क्या है पारिभासिक सब्दावली है आगे चमतकार की छमता रखने वाले एक ही सिलोग को खाली स्थान कहते हैं जिसमें चमतकार की छमता रखने वाले एक ही सिलोग किसी एक प्रमुख विसेस्ता का चित्रण होने की कारण अधिक खाली स्थान नहीं होता है क्या नहीं होता है क्योंकि एक ही मुख्ष चरित रहता है खंड काब में महा काब होता तो उसमें पूरा जीवन चरित रहता है इसलिए वहाँ पर हो जाता विवित्त विस्तार खंड क प्रत्य सब्द के बाद लाता है। तो ओड़ा आप देख लें किसके बाद में है। ठोस का बिलोम है। ठोस मतलो कठो तरल। ठोस का बिलोम क्या हो जाएगा। बिल्कुल स्वेट से हमें लेना है समय को बचाकर के आपके जादा से जादा कॉस्चन हम कंप्लीट कराने का प्रयास करते हैं। ठीक है, भासा की सबसे छोटी काई क्या है, धौनी या बर्ण, ठीक है, ऐसे ही बोली किसकी है, तो बोली भासा की छोटी काई है, क्या याद रखीएगा. मैंने उसे बहुत समझाया परंतु बह नहीं समझी अब एक कौन सा बाक है तीन पिकार के बाक अपन पड़ चुके मिस्र बाक, संयुक्त सरल और निशे धात्मकादी बाक अर्थ की आधार पर आठ पिकार के भी पड़े हैं तो यहाँ पर बोल रहे हैं कि मैंने उसे बहुत समझाया परंतु बह नहीं मानी कैसा बाक है तो परंतु बगर है जो आजाया और आजाया तो हमने बताया तो संयुक्त बाक होता है मैंने उसे समझाया एक बाग परंतु बह नहीं समझी दूसरा तो संयुक्त बाग हो गया ठीक है अब देखें नीचे दिये गए बाग के लिए सटीक मुहाबरा बता ये इसके लिए मुहाबरा बताना बाग के दिया है बहुत अधिक परिश्रम करने बाला तो बहुत अधिक जो परिश्रम करता उसके लिए अपन क्या कहते हैं कोलू का बैल कहते हैं कोलू की बैल जैसे पिल रहे हो भी ये बहुत अधिक परिश्रम कर रहे है तो कोलू का बैल मुहाबरा लोग ओकती हम डेली वैसे भासा में अपने प्रियोग करते हैं पहचानने की दरूरत है इसके लिए भी सही मुहाबरा बताना क्या है राम उससे जब पुस्तक मांगने लगा तो भै खाली स्थान करने लगा अपन केशी से कुछ मांगते उसको नहीं देना हो तो वो क्या करते हैं पई करते हैं आना कानी अपन नहीं कहते हैं आना कानी कर रहा है वो ऐसा काम कर ही नहीं रहे देहीं नहीं रहे तो आना कानी इसका उत्तार ठीक हो जाएगा आगे देखते हैं एक और बात बता दें दिए आप संस्कृत के लिए आपको अभी तक विवस्तित अध्यन नहीं मिला हो तो आप टॉप फिप्टी स्टेडी चैनल पर जाकर के पिले लिष्ट में जाकर के आप संस्कृत के ब्याकरण के पेडागोजी के संधी समासाधी सारी कच्छाओं को पढ़ सकते हैं युबकों को खाली स्थान होने पर ही विभाय करना चाहिए क्या होने पर अपन कहते भी आपने पेरें पर खड़े हो जाओ तो आप साधी कर लेना यदि आप सब्सक्रिप्शन प्लान लेते हैं प्लस सब्सक्रिप्शन तो आपको बता दें कि उसमें आपको कम्प्लीट सिलेवा स्केनुसार आपका पूजा बैच मिलेगा बीकली मोक टेस्ट होंगे आप अलग-अलग बैच हैं दस महीने के लिए भी आप MPPSC प्रीमेंस का भी बैच ले सकते हैं और प्रतेक मतलब मन्थ में नए नए सेसन लाँच होते हैं आप उनका भी लाब ले सकते हैं टू-यर फाउंडेशन बैच भी है अभी मैं आँगे सबके प्राउज भी बताऊंगा बहुत महत्पून आपके लिए बैच हैं T20-Target MPPSC प्रीम्स लाँच एवरी मन्थ होता है उसका भी लाब ले सकते हैं और थ्री मन्थ के लिए भी बैच बनाये जाता है आप MP के कोई भी एकजाम की तैयारी कर रहे हैं MPP Forest, MPP Police, Count Stable, MP Service Vector या फिर किसी भी MP की एकजाम की तैयारी कर रहे हो तो आप इस Subscription Plans का लाब जरूर लें इसमें 50 प्लस टॉप MP की जो एडुकेटर हैं जिनको कई वरसों कानुभव है पर डेली आपकी Live Class लेंगे और एक मन्थ में आप आपको 2500 प्लस लाइब किलास मिलेंगी अनकेडिमी आपके माध्यम से डाउट के लिए सेसन होगा हिंदी और इंग्लिस दोनों में आपको किलासे मिलेंगी और नोट्स भी उपलब्द कराए जाएंगे 20,000 प्लस आपको MCQ Question इसमें मिलने वाले हैं तो आप जरूर से लाब लें और अनकेडिमी आपको डाउनलोट करने के बाद आपको क्या करना है MPPSC व्यापम चुनना है उसके बाद प्लस पर जाना है और प्लस पर जाने के बाद यहां पर आएगा Get Subscription तो यहां पर आपको जैसे ही आप किलिक करेंगे तो आपके लिए प्लान खुल करके सामने आजाएंगे जिसमें बंत मंत का प्लान है 1440 का 3 मंत का है 3600 रुपे का 6 मंत का है 6480 का 12 मंत का है 7920 का और 24 मंत का 11450 रुपे का प्लान है आप कोई भी प्लान लें ती आप चाहते हैं कि हमें कुछ छूट मिले तो आपको 10% डिसकाउंट विसे इस रूप से दिया जा रहा है आपको रैफलर कोड याद रखना है सुमिद जैन उसको जैसे ही आप डालेंगे तो आपको 10% का डिसकाउंट मिलेगा फ्री लाइफ किलासेस कोर्स का आनंद ले सकते हैं अपने डाउट किलियर कर सकते हैं और जैसे रग्जाम की तैयारी कर रहा है उसको क्रेक कर सकते हैं आगे नीचे दिये गए मुहाबरे का अर्थ बताई दाग लगना दाग लगना मतलब क्या होता है कलंक लग जाता है अपन बोलते न तुम्हें दाग लग गया भी है कलंक लग गया ऐसा गलत काम किया तो इसकार से हो जाएगा ठीक है आगे बढ़ते हैं बहुत महत्पून पुष्ण है देखती जाईए नीचे दिये गए सब्दों के अर्थ बताईए ठीक है तो अमूल और अमूल जिसका मूल नहीं हो वो कहलाता है अमूल मतलब होता है जड़ तो एक हो जाएगा जड़ रहत ठीक है और फ़र अमूल मतलब जिसकी कोई कीमत नहीं हो जिसकी कोई कीमत है आप बहुत अधे कीमत हो ऐसे उसके कोई सामान मूल ना लगा सके तो जड़ रहत और कीमती इस प्रकार से तीन नमबर उत्तर सही हो जाएगा और देखें नीचे देगए सब्दों के अर्थ बताई ये असाध है और असाध हूँ असाध मतलब होता है जो आसानी से साध ना हो मतलब कठिन हो देख तो हो जाए कठिन और असाध हूँ मतलब होता है दुष्ट ब्यक्ति तो कठिन और दुष्ट कहां लिखा है सुद्ध ये लिखा है कठिन और दुष्ट चान नमबर इसका उत्तर सही हो जाएगा दोस्तों question आपको पसंद आ रहे होंगे वीडियो को like ना किया हो तो जरूर कर दीजीगा आगे देखें अबली और आबिलकार्थ अबली और आबिलकार्थ बताना है तो आबली तो आप जानते हैं पंक्ती लगा देना तो पंक्ती हो जाएगा ठीक है ये क्या हो जाएगा पंक्ती अब दूसरा है आबिल तो आबिलकार्थ होता है गंदा क्या होता है गंदा तो पंक्ती और गंदा ठीक है इससे ही हो जाएगा आगे पंच पात्र में कौन सा समास है कई बारे पूछा गया तो हमने बताये था कि पहला सब्द संख्या बाची जहां पर होता है वहाँ पर दिगू समास होता है ठीक है तो दिगू संख्या बाची दिगू याद रखीएगा यहाँ पर रस का नाम बताना है प्रिये पती बह मेरा प्राण प्यारा कहां है दुख जलदी निवन का सहारा कहां है अब तक जिसको में देखके जे चुकी बहरदय हमारा नीतरतारा कहां है तो यहाँ पर कौन सा अब यहाँ पर बिछुडने की बात हो रही है कि यह कहां है त अगला देखते हैं, छंद सब्द का मुख अर्थ बंधन है, खाली स्थान नियमों के आधारित का ब्रचना को छंद कहा जाता है, तो कौन-कौन से नियम हो बताना है, तो देखें, छंद में क्या-क्या होता है, आप सबको बिल्कुल याद होना चाहिए, तो कई बार पूछा जाता है, गती होती है, तो कहा है, गती तुक मात्रा ब्राम, ठीक है, इस प्रकार से इसका उत्तरे सही हो जाएगा, और अगला देखते हैं, उससे पहले बताते हैं, लाइक जरूर करना, दोस्तों, सेयर भी अपने दोस्तों तक के जिससे बो लोग भी हिंदी अच्छे से आगे देखें, खाली स्थान से ब्यंग्यार्थ का बोध होता है, ब्यंग्यार्थ मतलब ब्यंग का कहा पर बोध होता है, ब्यंजना सब्द सक्ती में क्या होता है, ब्यंग्यार्थ का बोध होता है, हमें उम्मीद है आपको पूरे कॉस्चन बड़े अच्छे पसंद आ र हैं